ये 5 चीजे दूद की साथ कभी भूल कर भी मत खा लेना वरना हो सकती है आपकी मूद भी जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सई सुना इन 5 चीजों से आपके पेट में दिक्कत हो सकती है और आपको तवचा से संबंदित रोग भी हो सकते हैं तो वीडियो के एन तक बने रहेगी क्योंकि ये 5 चीज आपके लिए बहुत जादा इंपोटेंट है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो तो नमबर वन पर आता है नमक रखोता है तो दूद के साथ नमक खाने से बिलकुल परेश करें अब नमबर दो पर आता है कठल जी हां दोस्तों आपने कठल का नाम तो ज़रू सुना होगा जो रोटी के साथ तो बहुत अच्छा लगता है लेकि दूद के तुरंद बाद या दूद से तुरंद पहले य जैसे परिशानी हो सकती है और यह आपके डाइजेशन पर भी बहुत असल डालेगा कि आपका डाइजेशन भी खराब कर सकता है यानि आपका पाचन भी दूद के साथ खटल खाने से बिकार हो सकता है तो जो अब नमबर तीन पर आती है वह दोस्तों अड़की दाल जीया आपको दूद के साथ कभी नहीं खानी चाहिए उड़त की डाल को ज्यादेतर लोग शाम में भी खाना मना करते हैं लेकिन इसको दूद के साथ तो कभी भी मत खा लेना दूद के तुरंट बाद उड़त की डाल खाने से इससे पाचंत अंतर आपका बिल्कूई बिगड़ जा यानि कि आपका क्यलिस्ट्रोल का स्थर भी ऊुपर चला जाएगा जो आपके शरीर और अपके हेल्थ क लिए बहुत जादा हानिकारग होता है नमबर चार पर जो आता है वो सब्से ज़्यादा हानिकारत है, जो है نیمबू और खटे फल, जी हां दोस्तों, नीमबू और खटे फल का सेवन आपको दूद के तुरंत बाद कभी नहीं करना है, और ना ही दूद के साथ साथू, ये आपको बच्पन सही सिखा जाता होगा कि दूद के साथ नीमबू का कभी सेवन नहीं हो सकता लेकिन हम आपको बताएगे कि इससे क्या हो सकता है इससे पाचन से जुड़ी समस्या आपको रोज हो सकती है और दोस्तो दूट के तुरंद बाद नीम्बू या खटे फल खाने से आपको गैस, अपाचेन, बधजमी जैसी समस्या से भी परेशानी हो सकती है तो दोस्तो जब भी आप दूट पे तो नीम्बू और खटे फल को सबसे अलग कर दे नमबर पांच पे आती है मचली जी हाँ दोस्तो जो शाकाहरी नहीं है, वो कभी-कभी दूट के साथ या दूट के तुरंद बाद मचली खा लेते हैं तो ऐसा आप बिल्कल भी मत कीजी क्योंकि दूद के तुरंट बाद या दूद के साथ मचली खाने से आपके स्वास्तर और आपको बहुत जादा तकलिफ हो सकती है दूद के साथ मचली का सेवन करने से आपको स्किन से जुड़े जोग हो सकती है जैसे आपकी स्किन वाइट हो सकती है जी हाँ दोस्तों आपको सफेद दाग पूरे स्किन पर अपने दिखाई देंगे दूट के साथ या दूट से पहले या दूट के तुरंद बाद मचली का प्रियोग बिलकुल ना करें इससे आपके पेट से जुरे भी बहुत जादे रोग होते हैं आपके पेट में सूचना सकती है तो बिलकुल भी मचली का प्रियोग दूट के साथ कभी मत कीजिए तो दोस्तों ये थी वो पांच चीज़े तो दूट के साथ कभी नहीं खानी चाहिए हम अपने अगली वीडियो में बताएंगे कि दूट कैसे प्याना चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और हाँ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दिजिए जिस्ते की नेक्स वीडियो आप तक पहुच जाए मिलते आप से एकली वीडियो में तब तक के लिए बाए